आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और आप लोगों ने देखा होगा कुछ समय पहले इनके द्वारा पैगंबर मोहम्मद पर एक टिप्पणी की गई थी और उसके बाद आपने देखा है कि दुनिया भर से जो मुस्लिम देश है उन्हें उन्होंने उसका विरोध भी किया था और हमारे देश में भी कई शहरों में हिंसा हुई और जो उदयपुर में हिंसा हुई उसका जिम्मेदार भी इनके बयान को ही माना जा रहा है। और अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें फटकार लगाई है और इनसे कहा है कि जो इन्होंने बयान दिया था उससे देश का माहौल बिगड़ा है और टीवी पर आना आकर इन्हें देश से माफ़ी मांगनी चाहिए। तो आज हम लोग नूपुर शर्मा के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे कि आखिर थी कौन ये और इनके कौन सा बयान था वो जिसके कारण देश भर में आप देखिए कि विरोध भी हुआ, हमारे देश में भी, दुनिया भर में, और कई लोग कहते हैं कि भारत की छवि में गिरावट भी हुई है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में देखिए हर धर्म के लोग रहते हैं, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध, आप समझ रहे हैं, विभिन्न संप्रदाय के लोग रहते हैं, विभिन्न जातियों के लोग रहते हैं और कहते हैं कि यही भारत की सुंदरता है। और आप लोग अपनी राय दे सकते हैं कि सही इन्होंने कहा या गलत कहा, आप लोग आज़ाद हैं। और वैसे मुझे लगता है कि आप लोगों ने अशोक को पढ़ा होगा इतिहास में, जब आप लोग किसी का सम्मान, सामने वाले का सम्मान करते हैं तभी आपका भी सम्मान बढ़ेगा। जब आप लोग किसी के धर्म का सम्मान करेंगे तभी आपके धर्म का सम्मान होगा। और जो भी इस तरह की देखिए देश की घटनाएं हो रही है ये चिंताजनक हैं, सभी के लिए चिंताजनक हैं। तो इन्हें आप लोग दे देख रहे होंगे, भारतीय जनता पार्टी से जुड़ी हुई थी और इनकी राष्ट्रीय प्रवक्ता थी। अगर हम लोग नूपुर शर्मा की बात करें तो इनका जन्म 23 अप्रैल 1985 को दिल्ली में हुआ था। कहाँ? दिल्ली में हुआ था इनका जन्म। और नूपुर एक ब्राह्मण परिवार से ताल्लुक़ रखती हैं और उनके पिता का नाम डॉक्टर विनय शर्मा है। उनकी अभी तक शादी नहीं हुई, वह अविवाहित हैं, यानी कि अभी इनकी शादी नहीं हुई है। इन्होंने अपनी प्राथमिक शिक्षा दिल्ली पब्लिक स्कूल नई दिल्ली से प्राप्त की है और उच्च शिक्षा के लिए उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय के हिंदू कॉलेज में दाखिला लिया और एलएलबी की डिग्री हासिल की। और अभी सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि ये वकील होते हुए, कानून की पढ़ाई करते हुए, आप देखिए कि ये कानून की ज्ञाता है, फिर भी आप देखिए इनके द्वारा इस तरह का बयान दिया है, ये चिंताजनक है। सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हमारे देश की सर्वोच्च न्यायालय है और संविधान का अनुच्छेद 124 आप लोग पढ़ेंगे तो सुप्रीम कोर्ट की व्यवस्था यानी कि न्यायालय की व्यवस्था की बात की गई है और 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हो गई थी।
नूपुर एल एल एम की degree London of school of economics London England से प्राप्त की है इन्होंने। नूपुर शर्मा नूपुर शर्मा भारतीय जनता पार्टी से संबंधित एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं और नूपुर दिल्ली bjp की राज्य कार्यकारिणी समिति की सदस्य भी रही हैं। वह भाजपा की युवा शाखा भारतीय जनता युवा मोर्चा का प्रमुख चेहरा भी रही हैं। और इनके कैरियर की बात करें तो नूपुर दिल्ली युनिवर्सिटी में कॉलेज के दिनों से ही राजनीति में सक्रिय रही हैं और अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के टिकट पर वह दिल्ली विश्वविद्यालय के छात्र संघ के अध्यक्ष के रूप में भी चुनी गई। और जो एबीपी है ना, इसे भारतीय जनता पार्टी का एक तरह से क्या माना जाता है, इसे भारतीय जनता पार्टी का ही संगठन माना जाता है। और एबीपी की बात अगर हम लोग करें अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की, तो आप देखेंगे कि इसकी स्थापना कब हुई थी, एक क्वेश्चन पूछ लेता है। 9 जुलाई उन्नीस सौ उनचास में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में आपको देखने को मिलेगा। वह टीच फॉर इंडिया की युवा राजदूत भी रही हैं और उन्होंने पार्टी के भीतर कई महत्वपूर्ण पदों को भी संभाला है, जैसे कि भाजपा की युवा शाखा की राष्ट्रीय कार्यकारी समिति की सदस्य रही है, भारतीय जनता युवा मोर्चा भाजयुमो भाजयुमो की राष्ट्रीय मीडिया सह प्रभावी प्रभारी रही है, युवा भाजपा की कार्यकारी समिति की सदस्य और राज्य कार्यकारिणी समिति की सदस्य भाजपा की रही हैं। नूपुर अपनी पार्टी की प्रवक्ता भी रह चुकी हैं, यानी कि किसकी, bjp की। और भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो 1980 में आप जानते हैं कि इसकी स्थापना हो गई थी। उन्होंने अपनी पार्टी के विचारों का प्रतिनिधित्व करने के लिए मीडिया में विभिन्न बहसों में हिस्सा भी लिया और आपने देखा होगा इन्होंने उस बयान के लिए माफी मांग ली थी और इन्होंने खेद भी प्रकट किया था। 2015 में दिल्ली राज्य चुनाव में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिग्गज नेता किरण वालिया के खिलाफ चुनाव लड़ा था, लेकिन वह चुनाव हार गई थी, लेकिन उपविजेता बनकर उभरी थी, दूसरे नंबर पर रही थी। अरविंद केजरीवाल इसमें चुनाव जीत गए थे। और दिल्ली में आप सभी जानते हैं कि विधानसभा में 70 सीटें हैं और आपको मालूम होना चाहिए कि अगर आपको विधायकी का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम कोई समय सीमा नहीं रखी गई है एज की। और इसका चुनाव, विधायक को चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी है तो मतदाता सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। अब देखिए इनके से जो विवाद जुड़ा हुआ है उसे देख लीजिए आप लोग। तो फेसबुक सहित सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पैगंबर मोहम्मद पर उनका एक आपत्तिजनक वीडियो वायरल होने के बाद bjp की nupur शर्मा सुर्खियों का विषय बनी थी। वह अपनी गिरफ्तारी की मांग का सामना कर रही भाजपा प्रवक्ता ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से इस्लाम इस्लामोफोबी फोबिक वीडियो को हटा दिया था। और टाइम्स नाउ टीवी चैनल पर बात करते हुए शर्मा ने इस्लाम और पैगंबर मोहम्मद के बारे में आपत्तिजनक टिप्पणी की थी और उन्होंने एक मुस्लिम नाम के पैनलिस्ट को संबोधित करते हुए ऐसा किया था।
और social media media site Twitter पर hashtag arrest Nupur Sharma trend किया था। बाद में शर्मा ने बाद में सोशल मीडिया पर कट्टरपंथी तत्वों से अपनी जान को खतरा होने का आरोप भी लगाया था। और आप लोगों ने देखा होगा इन्होंने कहा था कि इनके धर्म पर सामने से कुछ कहा जा रहा था, इसलिए गुस्से में इन्होंने भी कह दिया था। तो आप लोग क्या सोचते हैं, आप लोग ज़रूर अपनी राय बता सकते हैं। और ये तो आप देखिए कि जो हुआ है अभी तक उसके बारे में मैंने बता दिया है। और इस तरह के टॉपिक पर ज़्यादा अपनी राय देना बड़ा मुश्किल रहता है, समझ रहे हैं आप लोग। और उदयपुर में या बाकी कहीं हिस, अगर हिंसा हुई है तो उसके लिए आप देखिए वो लोग भी जिम्मेदार हैं उतने ही। आपको अधिकार है, बोलने का अधिकार है, आंदोलन करने का अधिकार है, बैठकें करने का अधिकार है संविधान के भाग तीन में। लेकिन आप सोचिए कि आप किसी पर पत्थर चलाएँ या आप देखिए कि आप कुछ और तोड़-फोड़ करें, किसी की जान लें, ये आप सभी जानते हैं कि हमारे संविधान में ऐसा कोई व्यवस्था नहीं की गई है। और आप देखिए उदयपुर में जो घटना हुई है, ये माफ़ी मांग लेंगी। जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है हमारी सर्वोच्च अदालत है, उसका फैसला हर कोई लेता है, तो इसका मतलब ये नहीं रहेगा कि वो दो लोग जिन्होंने वो उस हत्या को अंजाम दिया वो बच जाएंगे। उन्हें आप देखिए कि जो भी सजा होगी, मुझे लगता है कि अच्छे मतलब कठोर सजा मिलेगी कि वो लकीर बनेगी आगे के लिए। कोई अगर इस तरह की अंजाम देता है घटनाओं को तो डरेगा। चलिए और किसी के बारे में बात करनी हो तो बताइएगा, उसका नाम भी बताइएगा, ठीक है।